Welcome back. आज की इस वीडियो में यहाँ पर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ कुछ बेस्ट 32 inch smart TVs की लिस्ट जो कि आपको प्रीमियम ब्रांड की तरफ से देखने मिलते हैं लाइक Samsung, Sony और LG। तो अगर आप भी इस समय एक प्रीमियम ब्रांड की best 32 inch smart TV buy करने की प्लानिंग कर रहे हैं तो आपने बिल्कुल सही वीडियो चुना है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, आपको किसी और वीडियो को देखने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है। बाकी अगर आपको वीडियो आगे जाकर हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, इससे बहुत मोटिवेशन मिलती है। एंड इस चैनल पर मैं आपके लिए smart TVs and home appliances से रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूं, तो मेक श्योर आप चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर ले। जी हाँ, सब्सक्राइब कर लीजिए और Tech Start फैमिली के साथ जुड़ जाइए। आइए चलिए वीडियो को यहाँ पर हम फाइनली शुरू करते हैं। अब इससे पहले कि यहाँ पर मैं आपको डायरेक्टली स्मार्ट टीवीज रेकमेंड करना शुरू करूँ, यहाँ पर हम कुछ बेनिफिट्स की बात कर लेते हैं कि अगर आप एक प्रीमियम ब्रांड की टीवी लेते हैं as compare to normal budget brand तो आपको क्या कुछ बेनिफिट्स देखने मिलते हैं। सबसे पहली बात यहाँ पर मैं आपको बता दूं, अगर आप इस समय प्रीमियम ब्रांड की टीवीज और बजट ब्रांड की टीवीज को कंसिडर करेंगे या फिर कंपेयर करेंगे तो आपको प्राइस डिफरेंस ज़्यादा देखने मिलेगा। यानी जो प्रीमियम ब्रांड की टीवीज होती है लाइक Samsung, Sony, LG। अब मैं इनको प्रीमियम ब्रांड क्यों कह रहा हूँ, इसके पीछे रीजन है, और रीजन ये है कि ये तीनों ही ब्रांड्स पिछले कई सालों से टेलीविजन इंडस्ट्री में काम करते आ रहे हैं और इनका नाम जो है सबने सुना है। और इसी के साथ यहाँ पर हमें जो प्रोडक्ट क्वालिटी मिलती है, जो आफ्टर सेल्स सर्विस मिलती है, वो काफ़ी बेहतरीन है। बजट स्मार्ट टीवीज अगर हम बाय करते हैं तो वहाँ पर जितने भी बजट ब्रांड्स हैं उनके पास खुद की सर्विस टीम नहीं होती है, वो third party service team use करते हैं, जिस वजह से बहुत से लोगों को आफ्टर सेल सर्विस अच्छी नहीं मिल पाती। लेकिन जब बात आती है Samsung, Sony या फिर LG की, तो इनके पास खुद की सर्विस टीम है, तो ये यहाँ पर बेनिफिट होता है। भले ही आपको फीचर्स थोड़े से कम मिले, प्राइस थोड़ी सी ज़्यादा पे करने पड़ी, लेकिन यहाँ पर आपको जो क्वालिटी मिलती है, जो लाइफ स्पैन होती है और जो आफ्टर सेल सर्विस होती है वो यहाँ पर बेहतरीन मिलती है। तो ये है कुछ प्लस पॉइंट्स प्रीमियम ब्रांड के प्रोडक्ट्स बाय करने का। लेकिन इसका ये बिल्कुल भी मतलब नहीं है कि आप बजट ब्रांड की टीवीज नहीं बाय कर सकते हैं। अगर आपकी रिक्वायरमेंट ज़्यादा है, आप कुछ स्पेसिफिक फीचर्स चाहते हो, आपका बजट कम है, देन डेफिनेटली आप बजट ब्रांड की टीवीज भी कंसिडर कर सकते हैं। बस ध्यान रखना कि जो प्रोडक्ट आप ले रहे हैं, जो ब्रांड आप चूज कर रहे हैं वो अच्छा हो, तो उस केस में भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो आई होप आपको यहाँ पर ये आइडिया लग चुका होगा कि अब यहाँ पर आप जो थोड़े एक्स्ट्रा पैसे पे करने वाले हैं वो आपके लिए वर्थ होने वाला है। चलिए यहाँ पर हम बात करते हैं मेरे कुछ बेस्ट टीवीज़ की। यहाँ पर प्रीमियम ब्रांड के 32 इंच टीवीज़ की बात करी जाए तो ज़्यादा ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है, एक तरीके से अच्छा ही है, आपको ज़्यादा कंफ्यूजन भी नहीं होगी। तो मेरे लिस्ट में जो फोर्थ नंबर की टीवी है जो कि मैं आप सभी को रेकमेंड करना चाहूँगा वो है LG LM series. ये जो Smart tv है ये 2020 में लॉन्च करी गई थी। स्टिल ये काफ़ी अच्छा और एक डिसेंट ऑप्शन मैं कहूँगा, काफ़ी अच्छा नहीं, एक डिसेंट ऑप्शन कहूँगा। इसमें आपको आईपीएस पैनल मिलता है। अब आईपीएस पैनल में आपको वेव एंगल्स काफ़ी अच्छे देखने मिलते हैं। तो अगर आप एक ऐसी टीवी ढूंढ रहे हो जहां पर आप टीवी को साइड से भी देखो तो भी पिक्चर क्वालिटी बिल्कुल भी रिड्यूस ना हो, देन उस केस में ये टीवी स्पेशली आपके लिए है। यहाँ पर जो टीवी है ये Smart tv है, वेब ओएस यहाँ पर आपको मिल जाता है। जितने भी ऐप्स आपने सुन रखे हैं उन सबका सपोर्ट यहाँ पर आपको मिल जाता है। लेकिन यहाँ पर इस टीवी में कुछ चीज़ें जो मुझे नहीं अच्छी लगी हैं, लाइक यहाँ पर हमें सिर्फ 50 हर्ट्ज़ का ही रिफ्रेश रेट देखने मिलता है और यहाँ पर आपको सिर्फ टे-, 10 वॉट के जो है स्पीकर्स मिलते हैं। एटलीस्ट यहाँ पर 20 वॉट के स्पीकर्स मिलने चाहिए थे। 10 वॉट काफ़ी कम साउंड हो जाता है और इस केस में आपको एक साउंड बार लगाना पड़ता है। और यहाँ पर आपको जो रिमोट है वो भी यहाँ पर आपको एक नॉर्मल रिमोट मिलता है, ब्लूटूथ रिमोट नहीं मिलता है और इस टीवी में आपको ब्लूटूथ का भी सपोर्ट नहीं दिया गया है। तो ये कुछ लिमिटेशंस हैं इस टीवी में, लेकिन, अ, टीवी एक डिसेंट ऑप्शन है और अगर आप स्पेशली आईपीएस पैनल वाली टीवी लेना चाहते हो जिसमें स्मार्ट फीचर्स हो तो आप इस, इस टीवी को कंसिडर कर सकते हैं। इस टीवी की जो प्राइसिंग है फिलहाल मैंने यहाँ पर नोट डाउन करके रखी है और इस टीवी की जो प्राइसिंग है वो फिलहाल अठारह हज़ार रुपये है और ये टीवी आपको अमेजॉन और फ्लिपकार्ट दोनों ही प्लेटफॉर्म पर मिल जाएगी। यहाँ पर एक बात ज़रूर ध्यान रखना, इस समय टीवीज़ के प्राइसेस हर दिन बदल रहे हैं, तो अगर आप टीवी लेना चाहते हो तो नीचे दिए हुए लिंक पर क्लिक करके एक बार आप प्राइस ज़रूर चेक कर लेना। और अगर आपको टीवी पसंद आती है तो आप उस लिंक के थ्रू टीवी बाय भी कर सकते हैं। इससे आपके लिए प्राइसिंग तो सेम रहेगी, लेकिन इससे चैनल को थोड़ी सी हेल्प हो जाएगी आपके तरफ से। तो फोर्थ नंबर पर ये टीवी मैं आपको सजेस्ट करूंगा, लेकिन अगर यहाँ पर आप थोड़ा सा बजट आप इंक्रीज कर सकते हो तो अगली टीवी आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतरीन है और इसमें आपको कोई मेजर कमी नहीं देखने मिलती है। और थर्ड नंबर पर जो टीवी है वो है Samsung वंडर एंटरटेनमेंट। ये जो टीवी है ये 2020 में लॉन्च करी गई थी। हाल ही में ही कई कई बार यहाँ पर जो है इसका 2021 वाला वेरिएंट भी अमेजॉन फ्लिपकार्ट पर देखा गया है, लेकिन ये आता जाता रहता है, कभी-कभी स्टॉक में होता है, कभी-कभी नहीं होता है। लेकिन यहाँ पर मेरी बात मानो 2020 और 2021 वाले वेरिएंट में कोई डिफरेंस नहीं है सिवाय नाम के। तो यहाँ पर अगर आपको 2020 वाला भी मिल रहा है तो आप उसे भी कंसिडर कर सकते हैं। Samsung के इस wonder entertainment smart TV series की बात करी जाए तो ये जो टीवी है 32 इंच के स्क्रीन साइज के साथ आती है, एचडी रेजोल्यूशन मिल जाता है, एचडी रेडी टीवी है। यहाँ पर आपको वीए पैनल मिलता है, तो यहाँ पर आपको आईपीएस पैनल की तरह वाइड व्यू एंगल तो नहीं मिलने वाला है। तो यहाँ पर अगर आप मोस्टली फ्रंट से ही टीवी देखते हो या फिर थोड़ा सा साइड से देखते हो तो ये आपको बेस्ट पिक्चर क्वालिटी देने वाला है। यहाँ पर आपको ब्राइटनेस काफ़ी अच्छी मिलती है, 300, 320 नीट्स तक की ब्राइटनेस यहाँ पर आपको बड़े आराम से मिल जाती है। कॉन्ट्रास्ट इस टीवी का काफ़ी अच्छा है, डीप ब्लैक्स यहाँ पर आपको देखने मिलते हैं। इसके अलावा एचडीआर कंटेंट भी इस टीवी में काफ़ी अच्छी तरीके से प्ले होते हैं। मैंने इस टीवी को खुद पर्सनली यूज़ करा है और इसके बाद ही यहाँ पर मैं आपको ये टीवी रिकमेंड कर रहा हूँ। इस टीवी में आपको टाइजन ऑपरेटिंग सिस्टम मिल जाता है। जितने भी ऐप्स का नाम आपने सुन रखा है, पॉपुलर ओटीटी प्लेटफॉर्म्स का नाम सुन रखा है, उन सभी का सपोर्ट आपको यहाँ पर देखने मिल जाता है। इसी के साथ इस टीवी में आपको स्मार्ट रिमोट भी मिलता है जिसमें आपको Alexa, Bixby and Google Assistant इन सभी का सपोर्ट दिया गया है। तो कुछ कुछ टीवीज़ है जिनमें आपको कोई भी वॉइस असिस्टेंट नहीं मिलता है और कुछ टीवीज़ ऐसे होते हैं जिनमें आपको तीनों ही भर भर के दे दिया है, जो आपकी मर्जी वो यूज़ कीजिए। तो यहाँ पर वो सारे फीचर्स मिल जाते हैं, यानी कि कंप्लीट एक ये Smart tv है। इसके अलावा यहाँ पर आपको ट्वेंटी what के स्पीकर्स दिए गए हैं, डॉल्बी डिजिटल प्लस का सपोर्ट यहाँ पर आपको मिल जाता है। ऑडियो क्वालिटी भी इस टीवी की काफ़ी अच्छी है। हालांकि अगर आप थोड़ा एक्सपीरियंस अच्छा चाहते हो तो आप एक छोटा मोटा साउंड बार बाय कर सकते हो। इसके अलावा इस टीवी में आपको वन पॉइंट फाइव जीबी की रैम मिलती है, फोर जीबी की इंटरनल स्टोरेज यहाँ पर दी गई है, दो यूएसबी पोर्ट, दो एचडीएमआई पोर्ट यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। टीवी का लुक और डिजाइन भी डिसेंट है और यहाँ पर आपको Samsung की तरफ से वन ईयर की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी मिलती है, प्लस यहाँ पर आपको वन ईयर की एक्स्ट्रा वारंटी मिलती है पैनल के ऊपर। तो काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन यहाँ पर आपको मिल रहा है। इस समय इस टीवी की जो प्राइसिंग है वो है nineteen thousand two forty rupees. Pricing change होती रहती है तो एक बार आप प्राइसिंग जरूर कंफर्म कर लेना। अमेजॉन फ्लिपकार्ट पर दोनों पर ही प्राइसिंग सेम चल रही है। यहाँ पर एक बात ध्यान रखना, इस टीवी के आपको दो वेरिएंट मिलते हैं, एक है विथ नॉर्मल रिमोट और एक है विथ वॉइस रिमोट। तो अगर आपको नॉर्मल रिमोट चाहिए तो वो आपको एक हज़ार रुपये सस्ता मिल जाएगा और वॉइस एनेबल रिमोट चाहिए तो ये आपको थोड़ा सा महंगा पड़ेगा। मैं सजेस्ट करूँगा कि वॉइस एनेबल वाला ही लीजिए, थोड़ा सा कन्वीनियंट होता है सर्च वगैरह करने के लिए। तो यहाँ पर अगर आप सभी का बजट बीस हज़ार रुपये से कम का है और बीस हज़ार रुपये में आप एक best 32 inch TV लेना चाहते हो, best picture quality and audio quality, then definitely Samsung आप सभी के लिए एक बहुत बेहतरीन ऑप्शन है। आप डेफिनेटली इसे आंख बंद करके बाय कर सकते हैं। मैंने इस टीवी को खुद टेस्ट किया और इसके बाद ही यहाँ पर मैं आप सभी को इस टीवी को रिकमेंड कर रहा हूँ। अब चलिए यहाँ पर हम बजट को थोड़ा सा इंक्रीज करते हैं और बात करते हैं थोड़े और बेहतरीन टीवीज की। तो यहाँ पर थर्ड नंबर पर जो टीवी मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा वो है Sony W six one zero three. जी हाँ, ये टीवी 2021 की नई टीवी है Sony की तरफ से। यहाँ पर अगर इस टीवी की बात करी जाए तो कुछ इस प्रकार से ये टीवी आपको देखने मिलती है। यहाँ पर जो बेजल्स है वो थोड़े से थिक से हैं, लेकिन स्टिल ये टीवी काफ़ी कमाल की निकल कर आती है। यहाँ पर इस टीवी में आपको आईपीएस पैनल देखने मिलता है। आईपीएस पैनल है तो व्यू एंगल्स काफ़ी अच्छे देखने मिलते हैं। और इस टीवी को इस टीवी को नहीं, इसका जो एंड्रॉयड वाला वर्जन है उसको मैंने खुद पर्सनली यूज़ करा है और उसमें भी आपको सारी चीज़ें एग्जैक्टली सेम मिलती हैं एक्सेप्ट जो एंड्रॉयड ओएस है। तो वहाँ पर मुझे पिक्चर क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी एंड व्यू एंगल्स भी इस टीवी के काफ़ी अच्छे हैं। और एक बात जो मैंने यहाँ पर इस टीवी में नोटिस करी है कि यहाँ पर आईपीएस पैनल होने के बावजूद भी आपको जो ब्लैक कलर्स हैं उतने ज़्यादा ग्रेइश नहीं दिखने मिलते हैं जितना आपको बाकी अदर आईपीएस पैनल वाली टीवीज़ में देखने मिलते हैं। तो यहाँ पर जो ब्लैक कलर्स हैं वो थोड़े से बेहतरीन देखने मिलते हैं आईपीएस पैनल होने के बावजूद भी। इसके अलावा एचडीआर कॉन्टेंट यहाँ पर काफ़ी अच्छी तरीके से प्ले होते हैं। एचडीआर गेमिंग भी आप इस टीवी में कर सकते हो। इस टीवी में आपको मोशन फ्लो एक्स आर हंड्रेड देखने मिल जाता है, जो कि अगर आप एक्शन मूवी देख रहे हो या फिर स्पोर्ट्स कंटेंट देख रहे हो तो एक्स्ट्रा फ्रेम्स ऐड करता है ताकि आपको मोशन ब्लर काफ़ी हद तक कम देखने मिले। इसके साथ यहाँ पर आपको 20 वॉट के स्पीकर्स मिल जाते हैं, डॉल्बी ऑडियो का सपोर्ट यहाँ पर आपको मिल जाता है। ये जो पर्टिकुलर वेरिएंट है ये लिनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ आता है। कुछ ही लिमिटेड ऐप्स का सपोर्ट यहाँ पर मिलता है like Netflix, YouTube, Prime Video और कुछ गिने चुने ऐप्स का सपोर्ट यहाँ पर आपको मिलता है। वॉइस असिस्टेंट नहीं दिया गया है, ब्लूटूथ का सपोर्ट नहीं मिलता है, वाईफाई का सपोर्ट यहाँ पर आपको दिया गया है। दो यूएसबी पोर्ट और दो एचडीएमआई पोर्ट मिल जाते हैं अलॉन्ग विथ बाकी सारे रिक्वायर्ड एसेंशियल पोर्ट्स। टीवी का लुक और डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है। टीवी में आपको एक्स प्रोटेक्शन का भी सपोर्ट मिल जाता है। तो ये जो टीवी है ये ह्यूमिडिटी डस्ट प्रूफ है और इसके अलावा कभी कभार आपके घर पे इलेक्ट्रिसिटी फ्लक्चुएशन होता है तो ये थोड़ा बहुत झेल सकता है। तो ये एक्स प्रोटेक्शन भी यहाँ पर आपको मिल जाता है। इस टीवी की जो प्राइसिंग है वो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ है और ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ के हिसाब से काफ़ी अच्छी टीवी निकल कर आती है। हालांकि अगर प्राइसिंग थोड़ी और कम होती, बाईस तेईस या फिर चौबीस हज़ार रुपये तक की प्राइसिंग होती, काफ़ी बेहतरीन होती, लेकिन स्टिल ये टीवी काफ़ी अच्छी है। पिक्चर क्वालिटी के टर्म्स में ये काफ़ी बेहतरीन निकल कर आती है और जब आप इस टीवी को बाय करेंगे तब आप मेरी बात को समझ पाएंगे कि मैं एक्चुअली कह क्या रहा हूँ। अब यहाँ पर हम बात करते हैं अगली टीवी की, जो कि है फर्स्ट नंबर की। और फर्स्ट नंबर पर जो टीवी मैं आप सभी को रेकमेंड करूंगा वो है Sony W620। जी हाँ दोस्तों, ये भी Sony की 2021 की नई 32 inch smart tv है और ये Sony की पहली ऐसी 32 inch smart tv है जिसमें आपको एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम देखने मिल रहा है। जी हाँ दोस्तों, ये जो टीवी है ये एंड्रॉयड ओएस के साथ आती है और जो टीवी मैंने आपको सेकंड नंबर पर रिकमेंड करी है और ये जो फर्स्ट नंबर वाली टीवी है, ये दोनों ही टीवीज एग्जैक्टली सेम है। बस यहाँ पर जो डिफरेंस आपको मिलता है, मेजर डिफरेंस जो आपको मिलता है वो है ऑपरेटिंग सिस्टम का। वो टीवी लिनक्स लिनक्स बेस्ड ओएस के साथ आती है और ये टीवी जो है ये एंड्रॉयड ओएस के साथ आती है। और जो मैं आपको बता रहा था कि मैंने Sony की टीवी को टेस्ट किया है वो यही टीवी है। बेसिकली इसका और एक मॉडल आता है Sony W630, उसमें भी कोई मेजर डिफरेंस नहीं है, सिर्फ मोशन फ्लो का ही डिफरेंस आपको मिलता है। उसमें twenty frame two hundred frames add करे जाते हैं। तो उसको मैंने Sony के जो शोरूम्स हैं वहाँ पर मैंने टेस्ट किया है, तो सब कुछ सेम ही मिलता है, कोई मेजर डिफरेंस नहीं है। तो यहाँ पर भी आपको वही सारे फीचर्स मिल जाते हैं, बस ये एंड्रॉयड टीवी है तो आपको सारे ऑफिशियल ऐप्स का सपोर्ट मिलेगा। आप थोड़े बहुत गेम्स वगैरह भी यहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हो, गूगल असिस्टेंट का सपोर्ट यहाँ पर आपको मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पर स्टोरेज आपको सिक्सटीन जी बी की मिलती है। यहाँ पर जो रैम है वो यहाँ पर मैं टेस्ट नहीं कर पाया, उसके बारे में मैंने ध्यान नहीं दिया, लेकिन यस जो पूरा ओवरऑल एक्सपीरियंस था वो काफ़ी अच्छा। तो रैम यहाँ पर आई थिंक वन या फिर वन पॉइंट फाइव जी बी तक की रैम यहाँ पर आपको बड़े आराम से मिल जाती है। टीवी का ओवरऑल परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा है, ब्लूटूथ का भी सपोर्ट आपको मिल जाता है। तो मेरे हिसाब से इसकी जो प्राइसिंग है दोस्तों वो अभी इस समय thirty one thousand eight ninety है, लेकिन यहाँ पर अगर आप अमेजॉन पर टीवी बाय करेंगे तो आपको नीचे अप्लाई का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करते हैं आपको वन थाउजेंड का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ये टीवी आपको thirty thousand eight ninety rupees में पड़ जाएगी। तो काफ़ी बेहतरीन डील है और ये डील आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी चाहिए। और ये अगर आप गेमिंग के लिए भी यूज़ करना चाहते हो तो भी एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, स्पेशली जो लोग का बजट काफ़ी अच्छा है और एक कॉम्पैक्ट साइज़ की टीवी लेना चाहते हैं, ये टीवी उनके लिए ही बनाई गई है। इन सभी टीवीज़ की बाइंग लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रहा होगा। हो सकता है यहाँ पर आपका एक कंफ्यूजन हो कि ये जो Sony के दोनों टीवीज आप में मैंने रिकमेंड करे हैं उनमें से कौन सा लेना चाहिए। देखिए टोटली आपके रिक्वायरमेंट पर डिपेंड करता है। अगर आप सिर्फ और सिर्फ यानी मोस्टली आप टीवी में डीटीएच या फिर सेटअप बॉक्स के कंटेंट एंजॉय करते हो और कभी कभार आप ऑनलाइन कंटेंट देखने वाले हो यूट्यूब नेटफ्लिक्स के थ्रू, देन आप जो है लिनक्स बेस्ड वाला ही बाय कर लीजिए, तीन हज़ार आपके पैसे बच जाएंगे। लेकिन अगर आप मिक्स्ड यूज़ करना चाहते हो, आपको दोनों चीज़ें चाहिए, देन आप तीन हज़ार रुपये एक्स्ट्रा डाल के Sony का ये टीवी बाय कर लीजिए। अगर आपका बजट लिमिटेड है देन आप Samsung भी कंसिडर कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए एंड इसी के साथ आपका कोई क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है, आप कॉमेंट कर सकते हो और आप मुझे Instagram पर भी मैसेज कर सकते हो, वहाँ पर भी हम चैट करेंगे और आपके जो भी क्वेश्चन है उसको सॉल्व करेंगे। एंड बस इतना ही, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए। मिलता हूं आपसे मैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।